बच्चों, ये जो क्लास है airforce navy S S R double A के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग बनाएंगे विद इन मिनट हर क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा हुआ है। ये सभी क्वेश्चन प्रीवियस है एपी और जीपी के, जो कि एग्जाम में पूछा हुआ है। और पहला क्वेश्चन आपके सामने है। ये क्वेश्चन बच्चों हमेशा पेपर में आता है और इसको कैसे बनाते हैं विद इन मिनट और कुछ ही सेकेंड में, और मौखिक भी, और इसको बनाएंगे हम लोग मौखिक। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए बच्चों, कह रहा है पीवा पद क्यू है और क्यूवा पद पी है, तो पी प्लस क्यूवा पद क्या होगा? इसका मतलब if any pth term is Q and the P plus Q term is zero then qth term. यदि पीवा पद क्यू है, पी प्लस क्यूवा पद जीरो है तो क्यूवा पद क्या होगा? देखिए पद को एन से सूचित करते हैं, एन का मतलब एनवा पद। तो हमारे को दिया है बच्चों कि पीवा पद एपी बराबर दिया है, एपी का मतलब पीथ टर्म ऑफ एपी, तो दिया है बच्चों क्यू, क्या दिया है क्यू, और ए पी प्लस क्यू का मतलब हुआ कि पी प्लस क्यूवा पद जो एन देता है, जिसे एस ए एन देता है, तो एनवा पद होता है। तो पी प्लस क्यू का मतलब पी प्लस क्यूवा पद जीरो दिया है, तो पूछ रहा है ए क्यू माने क्यूवा पद क्या होगा। तो कैसे इसको मौखिक उत्तर देते हैं, ये तो अभी क्वेश्चन लिखे तो आप उत्तर दे सकते हैं। पी क्यू को कुछ भी मानो, एक दो तीन चार पांच छह सात, कुछ भी मानो, लाख, जिलेबी, पुआ, मलीदा, कुछ भी मानो, सोना चांदी, कुछ भी आंसर आएगा। तो हम मानते हैं पी बराबर वन और क्यू बराबर टू, कुछ भी ले सकते हैं। अब पी के जगह एक रखेंगे बच्चों तो पहला पद हमारा होगा क्यू, क्यू के जगह टू रखेंगे, पहला पद तो हो गया टू, और इसमें रखेंगे बच्चों तो एक और दो रखेंगे तो तीसरा पद देगा, ए थ्री का मतलब थर्ड टर्म, तो थर्ड टर्म दे रहा है जीरो, तो ए पी बन गया। पहला पद है टू, दूसरा पद सोचेंगे, तीसरा है जीरो। तो यहां से देखिए इसके बीच का अंतर, इसके बीच का अंतर बराबर होना चाहिए, इसके बीच का अंतर जितना यहां बढ़ेंगे तो उतना ही, तो एक घटाएंगे बच्चों तो होगा एक, और एक घटाएंगे तो जीरो, ए पी बन गया, एपी बन गया। अब क्यूआ पद पूछ रहा है, क्यूआ पद का मतलब टू माने दूसरा पद, तो दूसरा पद है एक, तो ऑप्शन हो गया एक, और एक माने क्या है बच्चों पी, एक के बराबर पी है तो एक कह सकते हैं या पी, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। तो ऐसे उड़ाया जाता है, समझाने में टाइम लगा ना तो मौखिक दस सेकेंड में आप उत्तर दे देंगे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है।
देखिए बच्चों अगला क्वेश्चन कर रहा है कि if S R denotes the sum of the first R term of GP, यदि एस आर गुणोत्तर श्रेणी के प्रथम, प्रश्न नहीं मिसप्रिंट है, प्रथम आर पदों का योग दर्शाता है तो S N, S two N minus S N, S three N minus S two N बराबर व्हाट। कह रहा है बच्चों एस आर पदों का योगफल है, जैसे एस आर दिया है तो आर पदों का योगफल है, जीपी के, जीपी के आर पदों का योगफल है, तो कह रहा है कि एस एन हमको बताइए, क्या बताइए बच्चों, एस एन, और इसके बाद S two N minus S N बताइए और S three N minus S two N बताइए, यही पूछ रहा है। तो देखिए बच्चों आर पदों, आर पदों का योगफल है तो योगफल होता है तो उसको पद निकालने के लिए यही टर्म होता है। कैसे, तो एन बराबर कुछ भी मान सकते हैं, एक दो तीन चार पांच कुछ भी मान लो, एक दो तीन पांच तीन चार कुछ भी मान लो, कुछ भी मान लिए। इसके बाद आपको करना क्या है, कुछ भी मानने के बाद इस यहाँ रखो तो ये एस वन हो जाएगा, ये क्या होगा बच्चों S two minus S one, और ये हो जाएगा S three minus S two. इसका मतलब हुआ एक पदों का योगफल। हम कुछ भी मान लेते हैं जीपी, जीपी का कह रहा है तो जीपी का मतलब मान लेते हैं बच्चों, कुछ भी जीपी मान लेंगे, एक दो चार कुछ भी जो जीपी में है तीन संख्या मान लिए। तो एस वन का मतलब क्या होता है, पहले पद का योग या पहला पद सेम होता है, तो एस वन तो हो गया एक। एस टू का मतलब दो पदों का योग अब माइनस पहला, तो एस टू जब लेंगे, एस टू का मतलब दो पदों का योग, दो पदों का योग, तो एक और दो जोड़ेंगे, प्रथम दो पदों का योग, क्योंकि एस आर का मतलब है प्रथम आर पदों का योग जो यहां रहता है, तो दो पदों का योग जोड़ेंगे तो एक और दो तीन, और पहला पद घटा देंगे तीन में से तो हो जाएगा बच्चों दो, और यहां लिखेंगे तीन पदों का योगफल, तीनों जोड़ेंगे चार दो छह एक सात, और दो पदों का योगफल घटाएंगे, सात में से तीन घटा देंगे हो जाएगा चार। तो जो आया वो क्या, फिर तो जीपी आ गया, फिर तो जीपी आ गया। तो कुछ भी मानिएगा यहां एक दो तीन की जगह आप जीपी में कुछ भी मानिएगा, पांच पच्चीस एक सौ पच्चीस कुछ भी मानिएगा, चार आठ सोलह कुछ भी मानिएगा, फिर वही चीज यहां आता है। तो ये सीरीज हमेशा किसमें होगा, ये फॉर्मेट हमेशा किसमें होगा बच्चों, जीपी में, ऑप्शन नंबर बी। ऐसे क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ है। अगला क्वेश्चन आपके सामने है। अगला क्वेश्चन बनाइए।
अगला क्वेश्चन है, देखिए बच्चों, जब ऊपर जाता है, जैसे एक बटा दिया हो लॉग टू बेस फोर, तो ऊपर जाता है तो बेस चेंज होता है, बेस क्या होता है बच्चों, चेंज होता है, लॉग फोर टू हो जाएगा, ठीक। और टू का मतलब टू के पावर फोर के पावर एक बटा टू, तो एक बटा टू होता है, इसका मान कितना होगा एक बटा टू। इसी तरह जब दूसरा ऊपर जाएगा बच्चों तो हो जाएगा फोर बेस फोर, तो दोनों इक्वल रहता है तो एक हो जाएगा। अरे जब log four to the power four तो एक है तो एक आगे आएगा, ये दोनों मिलकर एक हो जाता है एक। इसी तरह दो डॉट डॉट एन हो जाएगा, नीचे ले जाएगा तो पावर एन पावर आगे आ जाता है, और सेम रहता है तो वन हो जाता है। तो इसका तो फार्मूला होता है बच्चों कितना, और सब गुणा में हो जाएगा, जब लॉग प्लस में रहता है तो गुणा में हो जाएगा, तो एक बटा दो इसका होता है n into n plus one by two, तो ये n into n plus one, तो n into n plus one by four. Option number, option number D, option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है बच्चों, अगला क्वेश्चन देखिए, इसको मौखिक बना सकते हैं, जिसे दिया है दो तीन छह ग्यारह अठारह का कह रहा है कि एनवे पद का योग क्या होगा, दो तीन छह two three six eleven six eleven dot dot मान लीजिए एन डॉट डॉट एनवा पद टू टू, तो टी फिफ्टी क्या होगा, पचासवां पद क्या होगा, पहला पद ये है, दूसरा पद ये है, तीसरा पद ये है, तो पचासवां क्या होगा। पचासवां का मतलब बच्चों टी पचास, तो टी पचास का मतलब जो पचास दिया है वो क्या होगा। तो ऑप्शन को ऑब्जर्व कीजिए, पहला जो दिया है उनचास स्क्वायर माइनस वन दिया है, अरे उनचास स्क्वायर माइनस वन दिया है, तो इसका मतलब पचास पूछ रहे हैं, तो पचास से तो एक कम किया है, एन माइनस वन का होल स्क्वायर किया है माइनस वन, क्या इसमें एन का मान एक रखने पर पहला आता है, जीरो हो जाता है, नहीं आता है, इसलिए ये नहीं होगा। ऐसे ऑप्शन से इसको क्या करना है बच्चों, बनाना है। दूसरा दे रहा है जैसे उनचास स्क्वायर, उनचास स्क्वायर, तो उनचास का मतलब क्या है, पचासवां पद निकालना है तो एक कम है तो एन माइनस वन का होल स्क्वायर है, क्या एन का मान एक रखने पर पहला पद आता है, नहीं आता है, दो नहीं आ रहा है तो ये भी नहीं होगा। इसी तरह जब डी करेंगे बच्चों, डी करेंगे उनचास स्क्वायर प्लस दो, उनचास स्क्वायर प्लस दो, तो देखिए इसका मतलब क्या हुआ, पचासवां निकालना है तो पचास से तो एक कम है, अरे एन माइनस वन है, जो निकालना है उससे कम है पचास, आप प्लस टू, इसमें एन बराबर एक रखो, एक रखेंगे तो जीरो और दो आ गया, दो रखेंगे तो एक और दो तीन आ गया, सब आ जाएगा। तो इसलिए यही ऑप्शन होगा उनचास स्क्वायर प्लस टू। अगला क्वेश्चन आपके सामने, कह रहा है फाइव के power one plus x plus five के पावर वन माइनस एक्स का समानांतर माध्य क्या होता है। देखिए बच्चों, दोनों का समानांतर माध्य करता है तो दो से भाग देकर और तेरह दिया है, तेरह तो इधर टू जाएगा तो ये हो जाएगा छब्बीस। क्या हो जाएगा छब्बीस। अब x का मान क्या रखो कि छब्बीस आ जाए, माइनस वन, माइनस वन रखेंगे तो पाँच के पावर जीरो एक हो जाएगा, माइनस वन रखेंगे माइनस टू, पाँच के स्क्वायर पच्चीस, छब्बीस आ गया, तो x बराबर minus one. Option number, option number B, option number B. अगला क्वेश्चन आपके सामने है, पहले वीडियो को रोक करके बनाइए, इसके बाद सीखिए कि ऐसे बनाने पर रिटर्न निकलता है, इस स्पीड से ऐसे सोचने पर रिटर्न निकलता है, ऐसे सोचने पर रिटर्न निकलता है, ये बताया गया है। अगर ऐसे नहीं सोचिएगा, अगला क्वेश्चन बच्चों बनाइए, और आपको टाइम दिया जा रहा है थोड़ा सा, ताकि आप सोच पाएं कि बना पाएंगे कि नहीं। देखिए बच्चों, तीन संख्या तीन चार छः मानते हैं, hp में कभी भी तीन मानना हो ना, hp में तीन तो तीन चार छः मानते हैं, तीन चार क्या मानते हैं बच्चों छः। hp में तीन संख्या जब भी मानना हो, अगर टाइम बचाना है तो याद कर लीजिए कि hp की तीन संख्या मानना हो तो कभी भी क्या मानिएगा, क्या मानिएगा बच्चों, हरात्मक श्रेणी में तीन। तो ए बी सी दिया है तो ए हो गया तीन, बी हो गया ये, या सी हो गया ये। अब पूछ रहा है क्या बच्चों, पूछ रहा है वन बटा में बी माइनस ए, वन बटा में बी माइनस ए मीन्स एक plus B minus C, one बटा में B minus C, B minus C, B minus C minus two, तो हो जाएगा बच्चों one by two. One by two का मतलब कौन सा ऑप्शन होगा, जिसमें ए बी सी का मान रख कर चेक करेंगे और जिसमें वन बाई टू आ जाए तो बी सी रखेंगे, बी सी, बी सी रखेंगे पहले ऑप्शन में तो एक बटा हो जाएगा दस, तो पहला ऑप्शन तो होगा नहीं। दूसरे में रखेंगे बच्चों तो ए सी रखेंगे, ए और सी, तो एक बटा हो जाएगा, दो बटा हो जाएगा नौ। पहला में रखेंगे एक बटा तीन प्लस एक बटा छः, एक बटा तीन प्लस एक बटा छः, तो लघुत्तम होगा छः, और यहाँ बचेगा दो और यहाँ बचेगा एक, एक बटा, तो ऑप्शन नंबर सी, एक बटा दो आ गया तो option number C, option number C. तो ये कुछ कंसेप्ट थे। तो यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन लगा दें, क्योंकि यहाँ पर पूरा प्रीवियस क्वेश्चन विथ कंसेप्चुअल और ट्रिक के साथ बताया जाता है कि जिस तरह बनाने पर एग्जाम निकलता है। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू।